नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SARVESHCLASSESKGG में। आज हम करने वाले हैं STATICS GK के कुछ चुनिंदा कतई जहर और एग्जाम में छपने वाले प्रश्न, जो कि SSC GD, ntpc cbt 2 और Railway Group D में खास लाभदायक सिद्ध होने वाला है। और अभी हाल फिलहाल में ही MTS का भी एग्जाम होने वाला है, उसमें भी यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन क्या है आएगा। तो आइए हम क्या करते हैं, क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। आप पूरा वीडियो को देखिए, अगर वीडियो अच्छा लगे, क्वेश्चन अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अपने दोस्तों के साथ करना मत भूलिएगा, ठीक। और अगर आप इस क्वेश्चन का पीडीएफ सेट मारना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले, जो कि लिंक में दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला सवाल है हमारा, यूनेस्को द्वारा सांची स्तूप को विश्व धरोहर स्थल में कब घोष शामिल किया गया या कब घोषित किया गया? तो कब घोषित किया गया? यूनेस्को के बारे में आप जानते होंगे, यूनेस्को विश्व धरोहर में स्थल में देता है। और ये सबसे पहले सांची को कब दिया गया? तो सांची को आपको दिया गया कब? एट नाइनटीन नाइन्टी में या 1989 में या 1988 में या 1987 में। तो सांची को सर्वप्रथम कब दिया गया आपको? आपको दिया गया 1989 में। इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब बी होगा, ठीक है ना। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। किस देश में सबसे सफल सहकारी कृषि है? देखिए सहकारी कृषि क्या होता है? वैसा कृषि जिसमें सामूहिक रूप से कृषि किया जाता है उसे क्या कहते हैं? शाकाहारी कृषि, सहकारी कृषि कहते हैं, ठीक है ना। और ये शाकाहारी कृषि अभी सफल कहाँ है? तो आपको डेनमार्क में क्या है, सफल है। और आप लोग जानते होंगे डेनमार्क में क्या होता है, होस्टिंग गाय पाली जाती है, जो क्या करती है, बहुत दूध देती है। और वहीं से हम लोग क्या किए हैं, गाय लाए हैं इंडिया के लिए भी, लेकिन वहाँ ठंडा कंडीशन होता है और यहाँ ठंडा नहीं होने की वजह से गाय क्या होती है, दूध कम देती है। अब एच टी टी पी का पूर्ण रूप क्या है? एच टी टी पी का पूर्ण रूप क्या है? हाइपर टेक्स्ट टेस्ट प्रोटोकॉल या हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो आपका सही जवाब होगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है ना, बी नंबर। आइए आगे बढ़ते हैं। चौथा सवाल है, कांग्रेस ने किस अधिवेशन में स्वराज की प्राप्ति का आह्वान किया गया था? कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वराज की प्राप्ति का आह्वान किया गया था? 1909 में, 1992 में या 1904 में या 1906 में? तो कब किया गया था? 1906 ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था आपको भाइयों? 1906 में। और कहाँ किया गया था? कलकत्ता अधिवेशन में किया गया था। और इसके अध्यक्षता कौन किए थे? तो इसके अध्यक्षता किए थे दादा भाई नौरोजी। कौन किए थे? दादा भाई नौरोजी ने कलकत्ता में इस अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे।
और इस अधिवेशन में भी गरम दल और नरम दल वाला मैटर आ गया था, लेकिन जब दादा नेहरू भाई नेहरू जी को अध्यक्ष चुन लिया गया तो दोनों शांत हो गए। लेकिन इसके ठीक एक साल बाद आप लोग जानते ही हैं क्या हुआ था, 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का पहला फूट हो गया था, विभाजन हो गया था, ठीक ना। आइए देखते हैं किस अफ्रीकी देश ने विश्व मलेरिया दिवस के अवसर पर बच्चों को रोग के प्रभाव से मुक्त करने हेतु पहला मलेरिया वैक्सीन लॉन्च किया है। तो कौन सा अफ्रीकी देश है जो पहला मलेरिया वैक्सीन लॉन्च किया है? करंट अफेयर का सवाल है। मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखिए। ये कौन सा देश था? ये मालावी देश था। कौन सा देश था? मालावी देश था। आइए आगे चलते हैं। पुरातात्विक खुदाई के बारे में अनरेस्ट मेके द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है? अनरेस्ट मेके ने पुरातात्विक खुदाई के बारे में अनरेस्ट मेके ने कौन सा पुस्तक लिखा था? तो देखिए ये लिखा था आर्कियोलॉजी ऑफ मोहनजोदड़ो। कौन लिखा था? आर्कियोलॉजी ऑफ मोहनजोदड़ो, ठीक ना। और ये पुस्तक क्या है? तो मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है आपको पता है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लड़काना जिले में स्थित है। क्या चीज? मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो की खुदाई कौन किए थे? राखाल दास बनर्जी, ठीक है ना। तो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन अगर आप लोगों को पसंद आ रहा हो तो आप लोग लाइक कर सकते हैं वीडियो को, नहीं तो आप पूरा देखिए। पूरा देखने के बाद अगर अच्छा लगे क्वेश्चन, कहीं से भी क्वेश्चन आया है लेकिन आपके फायदे की सीरीज है, आप लोग को क्वेश्चन अच्छा लगे, ये स्टेटिक सवाल है जो कि क्या है, आने वाले सभी एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना है। केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री द्वारा शुरू किए गए सामाजिक आंदोलन का नाम क्या है? देखिए सामाजिक आंदोलन स्टार्ट किया गया है, क्या नाम है? ग्री, ग्रीन गुड डीड्स या ग्री, ग्रेट ग्रीन डीड्स या ग्रीन एंड क्लीन डीड्स या ग्रेट क्लीन डीड्स। तो क्या नाम है? ग्रीन गुड डीड्स। क्या नाम है? ग्रीन गुड डीड्स नाम है, ठीक है ना। क्या नाम है? ग्रीन डीड्स do. और ये क्या है? एक सामुदायिक कार्यक्रम है, ठीक है ना। अगला सवाल देखते हैं। वर्ष 2020 के लिए प्रतिष्ठित राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए भारतीय कुश्ती महासंघ द्वारा अनुशंसित महिला पहलवान का नाम बताइए। तो क्या नाम था? विनेश फोगाट। क्या नाम है? विनेश फोगाट नाम है। और ये विनेश फोगाट को क्या किया गया बाद में, अभी हाल में ओलंपिक में अच्छा प्रदर्शन नहीं करने की वजह से और व्यवहार कुशलता की वजह से हटा दिया। देखिए, और अभी भारतीय राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम भी बदल गया है और इसका नाम अब क्या हो गया? इसका नाम हो गया है मेजर ध्यानचंद। क्या नाम हो गया है? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार। क्या हो गया है? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार इसका नाम हो गया है। और इसके तहत कितनी राशि दी जाती है? तो 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। कितनी राशि दी जाती है? 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। और बबीता फोगाट, बबीता कुमारी, साक्षी मलिक और कविता देवी, ये सब भी क्या है? ये सब भी कुश्ती प्लेयर ही हैं। आइए अगले सेट के सवाल की ओर चलते हैं।
आपका अगला सवाल है क्या है, जापान में जापान के सम्राट ओकिहितो द्वारा राजगद्दी के त्याग के साथ शुरू हुए नए सामाजिक युग डैश के रूप में जाना जाता है। तो ये नया सामाजिक युग हुआ, करंट का क्वेश्चन है। ओकिहितो जो कि 106 साल के आसपास के हो गए थे, उन्होंने गद्दी त्याग दी अपने बेटे के लिए। और ये किस युग रूप में जाना जाता है? तो ये आपको जाना जाता है किस रूप में, ये जाना जाता है आपको रीवा। किस रूप में? तो ये रीवा रूप में जाना जाता है। इसका क्वेश्चन क्या होगा? सी होगा। अब देखिए, भारत की पहली सुपरफास्ट ट्रेन का नाम क्या है? तो भारत की पहली सुपरफास्ट ट्रेन का नाम क्या है? तो भारत की पहली सुपरफास्ट ट्रेन का नाम है डेक्कन क्वीन। और डेक्कन क्वीन कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो डेक्कन क्वीन मुंबई से पुणे। कहाँ चली थी? मुंबई से पुणे के बीच चली थी। लिखते कुछ लिखा कुछ जाता है। ठीक, आगे आइए, संसद आदर्श ग्राम। ठीक, संसद आदर्श ग्राम योजना का प्रेरणा स्रोत कौन है? तो संसद आदर्श ग्राम योजना का प्रेरणा स्रोत कौन है हमारे? तो देखिए लाल बहादुर शास्त्री, तो ये आप सीधा मार सकते हैं कौन है? महात्मा गांधी है। कौन है? महात्मा गांधी। और ये संसद आदर्श ग्राम योजना किसके जन्म शताब्दी पर स्टार्ट किया गया था? तो ये स्टार्ट किया गया था आपको जयप्रकाश नारायण के जन्म शताब्दी पे। ठीक ना, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, जीएसटी किस तरह का कर है? तो आप सभी जानते होंगे जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। ठीक है ना, और ये किस तरह का टैक्स है? तो ये आपका अप्रत्यक्ष कर है। कैसा कर है? अप्रत्यक्ष कर है। ये कैसा कर है आपका? अप्रत्यक्ष कर है। और नवंबर 2020 के अनुसार संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? तो अभी वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र महासभा महासचिव कौन है संयुक्त राष्ट्र संघ के? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में महासचिव हैं एंटोनियो गुतेरेस। कौन है आपका? एंटोनियो गुतेरेस हैं वर्तमान में। और इससे पहले बान की मून थे जो कि कहाँ के थे? दक्षिण कोरिया के थे। और कोफी अन्नान अफ्रीकी क्या है? पहला अफ्रीका के पहला जो संयुक्त राष्ट्र संघ के अध्यक्ष बने थे वो कौन थे? कोफी अन्नान थे। ठीक ना, आइए आगे बढ़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत में ब्रिटिश महिलाओं को समर्पित एक पेंटिंग इन मेमोरियल किसने बनाई थी? पेंटिंग इन मेमोरियल बनाया गया था अठारह सौ सत्तावन में, जो महिला शामिल हुई थी ब्रिटिश महिलाओं को समर्पित करके, तो किसने बनाया था? तो ये बनाया था आपका जोसेफ नोएल पैटन ने। किसने बनाया था? जोसेफ नोएल पैटन ने। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को सिपाहियों की क्रांति कहते हैं, आप लोग को पता होगा। और ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति 10 मई अठारह सौ सत्तावन को स्टार्ट हुई थी। और इसके प्रणेता सबसे पहले स्टार्ट करने वाले कौन थे? तो सबसे पहले स्टार्ट करने वाले आपको थे मंगल पांडे। और बोले थे, नारा दिए थे मारो फिरंगी को। और क्यों हुआ था? तो वही चर्बी लगा कारतूस कारतूस के वजह से हुआ था, इनफील्ड राइफल आ गया था। ठीक, चलिए।
आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? गूगल, सफारी, मोजिला फायरफॉक्स या ओपेरा। तो देखिए गूगल क्या है? गूगल सर्च इंजन है, गूगल कोई वेब ब्राउजर नहीं है। तो इसका जवाब क्या होगा? गूगल होगा। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो देखिए आप लोग याद किए होंगे कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन है? परम। लेकिन यहाँ परम 8000, परम युवा, परम पद्म या परम बायोकॉम, तो कौन है? तो आपको याद रखना है कौन सा है पहला। तो आपको पहला है परम 8000। क्या है? परम 8000 भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर है। भारत का संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? देखिए जो करेंट का क्वेश्चन है उसमें कुछ डिस्कशन करना नहीं है, जो आपका हिस्ट्री या ज्योग्राफी या फिर पॉलिटी का क्वेश्चन होगा उसमें थोड़ा डीप डिस्कशन कर दिया जाएगा, ठीक ना। आप लोग को क्वेश्चन अगर अच्छा लग रहा होगा और अभी तक अगर आप लोग हमारे वीडियो पर टिके हुए हैं तो लाइक जरूर कर दीजिए और सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, ठीक ना। भारत का संविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो भारत का संविधान दिवस आपको मनाया जाता है 26 नवंबर को। 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है क्योंकि इस दिन संविधान क्या हुआ था? अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित हुआ था और कुछ प्रावधान 26 नवंबर को ही लागू हो गए थे, ठीक ना। और उसके बाद 14 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म दिवस मनाया जाता है 14 अप्रैल को। और 26 जनवरी को आप सब जानते ही हैं गणतंत्र दिवस और 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। आइए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। है इनमें से कौन सी भारत की सबसे ऊंची चोटी है? देखिए भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। कौन है? कंचनजंगा। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई है पचासी छियासी। कितनी है? पचासी छियासी मीटर, पचासी। और लेकिन अगर पूछ दे भारत की सीमा में ये है, लेकिन भारत की सबसे ऊंची कौन है? के टू है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? छियासी ग्यारह है, ठीक ना, जो काराकोरम श्रेणी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, ठीक। अगला सवाल आइए, आप लोग बस पढ़ते रहिए और क्वेश्चन अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक ना। निम्नलिखित में से कौन फुटलूज उद्योग का एक उदाहरण है? देखिए फुटलूज उद्योग का उदाहरण कौन है? तो ये कंप्यूटर चिप क्या है? फुटलूज उद्योग का उदाहरण है, आपका ए नंबर होगा। आगे आइए, चंद्रयान टू आप सभी जानते हैं, भारत चंद्रयान टू लॉन्च किया, ये चंद्रमा सत्ता तक पहुंचने में तो सफल रहा, लेकिन उतरने में क्या हो गया? रोवर खराब हो गया था। और ये किस यान के द्वारा लॉन्च किया गया था? तो ये लॉन्च किया गया था G S L V mark three M one के द्वारा। किसके द्वारा? G S L V mark three M N के एम वन के द्वारा क्या किया गया था? लॉन्च किया गया था।
और कब किया गया था ये आप लोग क्या कीजिए, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं, बने हुए हैं, तो इसको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि कब किया गया था, ठीक ना। आगे आइए, क्या है, भारत के उच्चतम न्यायालय के लिए निम्नलिखित में से क्या सही है? तो ये संघीय न्यायालय है, बिल्कुल उच्चतम न्यायालय संघीय न्यायालय है। अपीलीय न्यायालय है तो बिल्कुल ये अपीलीय न्यायालय भी है। उसके बाद कहता है संविधान का एक रक्षक है, तो बिल्कुल संविधान का रक्षक कौन है? उस सर्वोच्च न्यायालय है। और सारे विकल्प सही है, तो बिल्कुल सारे विकल्प क्या है, सही है, सारे विकल्प सही है। और एक सौ उनचालीस के तहत ये क्या कर सकता है, न्यायिक पूर्वावलोकन भी कर सकता है, जो कहाँ से लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक ना। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, क्रांतिकारी नेता ने अपने अंतिम समय रामकृष्ण मिशन के स्वामी के रूप में व्यतीत किए। कौन से क्रांतिकारी है जो स्वामी के रूप में अपने, तो ये क्रांतिकारी का नाम है जितेंद्र नाथ बंदोपाध्याय। क्या नाम है? जितेंद्र नाथ बंदोपाध्याय नाम है, ठीक है ना। अब देखिए अरविंद घोष के बारे में आप लोग जानते होंगे। अरविंद घोष कहा, ये अलीपुर षड्यंत्र केस में फंस गए थे और उसके बाद जैस जब चितरंजन दास ने इनको बचाया तो ये क्या हुए, भागे और भाग के सीधा पांडिचेरी चले गए और वहां जाकर ओरोविले आश्रम स्थापित कर लिए और बंदम वंदे मातरम नामक पत्रिका निकालने लगे और ये वैचारिक क्या करने लगे, वैचारिक राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने लगे अरविंद घोष, ठीक ना। अब देखिए अगला सवाल है, गैर पारंपरिक ऊर्जा के संदर्भ में ओटीई का मतलब क्या है? ओटीई का मतलब है समुद्री उष्मीय ऊर्जा। ओटीई का मतलब क्या है? समुद्री उष्मीय ऊर्जा है। ये गैर परंपरागत ऊर्जा मतलब वैसा ऊर्जा जो क्या हो, नवीकरणीय है, उसे क्या कहते हैं, गैर परंपरागत ऊर्जा कहते हैं। अगला सवाल देखिए आपको क्या है, सिस्टमों पर एक से अधिक प्रक्रिया साथ साथ चलने की को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं मल्टी प्रोसेसिंग। क्या कहते हैं? मल्टी प्रोसेसिंग कहते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, क्या है आपका है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो आपको पता है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो आप हमारे प्रधानमंत्री होते हैं। और वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी, मोदी जी हैं वर्तमान में किसके। और नीति आयोग कब गठित हुआ? तो एक जनवरी उन्नीस सौ दो हजार पंद्रह को। और नीति आयोग का पुराना नाम क्या था? तो नीति आयोग का पुराना नाम आपको था योजना आयोग, जो कि पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को गठित हुआ था। कब गठित हुआ था? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को गठित हुआ था, ठीक ना। अगला सवाल है, गर्म एवं ठंडी समुद्री धाराएं किसके कारण बनती है? तो प्रवाहित हवाओं के कारण, पृथ्वी के घूर्णन के कारण, समुद्री जल के घनत्व में परिवर्तन के कारण। सभी विकल्प सही है। तो क्या है यहाँ? सभी विकल्प सही है। सभी विकल्प क्या है? सही है। देखिए अगला आगे के सेट में चलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेट है। आप लोग को क्वेश्चन कैसा लग रहा है जरूर बताइएगा। देखिए पहला सवाल है, मराठा मराठा साम्राज्य का दूसरा संरक्षक किसे कहा जाता है? तो मराठा साम्राज्य का दूसरा संरक्षक किसे कहा जाता है? तो बाला, बालाजी बाजी विश्वनाथ को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? बालाजी विश्वनाथ को। देखिए, और बालाजी बाजी राव को किस नाम से जाना जाता था? तो इनको नाना साहेब के नाम से जाना जाता था, ठीक है ना। और ये बाजीराव द्वितीय का तो आपको फेमस डायलॉग याद ही होगा कि क्या चीज, चीते की चाल, बाज की नजर और बाजीराव के तलवार पे शक नहीं करते हैं श्रीमंत, ठीक है ना। अगला सवाल है, महात्मा गांधी को राम राज्य की संकल्पना क्या थी? महात्मा गांधी की राम राज्य की संकल्पना क्या थी? तो इसकी संकल्पना थी राजविहीन समाज। कैसी संकल्पना थी? राजविहीन समाज संकल्पना थी। अगला सवाल आते हैं, देखिए, भारत में जब नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? भारत में ऋण का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो भारत में ऋण का नियंत्रण भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा किया जाता है। और इसका स्थापना कब हुआ था? तो इसका स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस को कि पैंतीस को हुआ था, सॉरी। और स्टेट बैंक का अपना स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचपन हुआ था, ठीक ना। भारत में किसके, भारत के सिक्के कहाँ कहाँ छपते हैं? भारत में सिक्के कहाँ कहाँ छपते हैं? तो भारत में आपको सिक्का छपता है मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और नोएडा, डी नंबर, ठीक ना। अगला सवाल देखिए, टोक्यो ओलंपिक 2020 का पहला स्वर्ण पदक किस खिलाड़ी ने जीता? तो पहला स्वर्ण पदक कौन जीता टोक्यो ओलंपिक का? तो चीन का व्यक्ति था यांग कियांग। क्या नाम था उसका? यांग कियांग। तो टोक्यो ओलंपिक अभी हाल में घटित हुआ है, इससे क्या होगा, एक क्वेश्चन आपके किसी भी एग्जाम में जरूर छपेगा, चाहे वो MTS हो, SSC GD हो, ntpc cbt 2 हो, ग्रुप डी हो, या फिर कोई भी एग्जाम हो हाल फिलहाल में होने वाला, ठीक है ना। अब देखिए, टोक्यो ओलंपिक 2020 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? पहला है असम के मुक्केबाज लवलीना बोलविल ने, तो ये बिल्कुल सही है, इन्होंने क्या किया था, कांस्य पदक जीता था। दूसरा है भारत पुरुष हॉकी टीम में ने कांस्य पदक ऑस्ट्रेलिया, कहीं गलत हो गया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, किसको हराया था? जर्मनी को हराया था। किसको हराया था? जर्मनी को हराया था। तो ये क्या हो गया, बाकी दोनों क्या है, सही है। अब देखिए, एफ I D A शतरंज विश्व कप 2021 का खिताब किसने जीता? तो एफ I D A शतरंज विश्व कप 2021 का खिताब जेन विलिंडर डूडा के द्वारा जीता गया। किसके द्वारा? जेन विलिंडर डूडा के द्वारा जीता गया। अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल 2021 का मेजबानी किस देश द्वारा किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल 2021 का मेजबानी रूस के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया? रूस के द्वारा किया गया, ठीक है ना। और ICC player of the प्लेयर ऑफ the month का अवार्ड जुलाई 2021 हेतु किसे दिया गया? तो ये किसको दिया गया? तो ये आपको दिया गया साकिबुल हसन को, जो कि साकिबुल हसन कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं। साकिबुल हसन कहाँ के खिलाड़ी हैं? बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं। अगर आपको यह सीरीज अच्छा लगा है, क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा है और क्वेश्चन का क्या है पैटर्न सही है, क्योंकि ये कहीं ऑनलाइन सेट से लाया गया है और आपको प्रोवाइड किया गया है, तो आप इसको क्या कीजिए, पूरा देखिए और दबा के लाइक और सब्सक्राइब अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ठीक ना। और अगर आप इस ऐसे क्वेश्चन का सेट मारना चाहते हैं पहले, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल SARVESHCLASSESKGG को जाके टेलीग्राम पे सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। मैं तो नई डी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। पढ़ते रहिए और क्या कीजिए, बढ़ते।